हाय गाइस, सबको स्वागत है TheNutriGurl चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक काफी इंटरेस्टिंग वीडियो। आज हम करेंगे फुल डिटेल रिव्यू हमारे Redmi के Note 11 Pro Plus का। इस डिवाइस को मैंने काफी टाइम यूज कर लिया है, मतलब इसकी मैंने अच्छे से सारी TESTING कर ली है और आपको इस वीडियो में मैं सब कुछ बताऊंगी इस फोन के बारे में। मतलब डिस्प्ले क्वालिटी कैसी है, ब्राइटनेस कैसी है, इसके अंदर हमें ऑडियो आउटपुट कैसा मिलता है, ईयरपीस का, ईयरफोन्स का, उसके साथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आपको कैसी मिलती है, कॉल कनेक्टिविटी कैसी मिलती है, बेसमेंट में आपको कैसी यहाँ पे सिग्नल स्ट्रेंथ मिल जाती है, साथ ही डिवाइस के अंदर हीटिंग है, थ्रॉटलिंग है या नहीं है, गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी है, नाइट कैमरा कैसा है, मतलब एक एक चीज को मैंने यहाँ पे टेस्ट कर लिया है और आपको सब कुछ बताऊंगी इसी वीडियो में। अब पहले बता दूं, ये डिवाइस मैंने खुद परचेज किया है, कंपनी की तरफ से नहीं आया है। वैसे ये हमारा इक्कीस हजार रुपए के प्राइस में आता है और आपको ऑफर्स में उन्नीस हजार रुपए के प्राइस में मिल जाता है। तो पॉजिटिव नेगेटिव सारी चीजें बताऊंगी, किन लोगों के लिए ये फोन बढ़िया रहेगा और किन लोगों को इस फोन को छोड़ देना चाहिए, वो भी आपको यहाँ पे सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो फटाफट से करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट करे। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम इस डिवाइस के सबसे अट्रैक्टिव पॉइंट के बारे में, जो मुझे बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा, वो है हमारे इस डिवाइस का डिजाइन। ये जो डिवाइस है ना, वो एक्चुअल में मैं आपको बताऊं तो बहुत ही अट्रैक्टिव लुक दे रहा है। यूथ के लिए देखा जाए तो एकदम स्टाइलिश लुकिंग डिवाइस है। बैक साइड में जो बैक पैनल है उसके अंदर हमारे पास इतना बढ़िया यहाँ पे इफेक्ट देखने को मिल रहा है, जैसे पूल साइड हमारा जो पानी का इफेक्ट आता है वैसा इफेक्ट देखने को मिल रहा है। मतलब आपने हाथ में होल्ड करा हुआ है अपने फ्रेंड्स के साथ हो, कहीं बाहर हो, हर बंदा एक बार जरूर देखेगा कि ये कौन सा स्टाइलिश सा डिवाइस है। इस डिवाइस के अंदर वैसे आपको प्रीमियम फील भी मिलेगी। यहाँ पे हमारे पास ग्लास बॉडी आती है जिसमें हाथ में होल्ड करने में डिवाइस आपको प्रीमियम लगेगा। वैसे हमें प्लास्टिक की फ्रेमिंग मिलती है तो उतना सॉलिड फील नहीं आएगी, लेकिन आपको यहाँ पे जो बॉक्सी डिजाइन मिलता है, मतलब आजकल देखा जाए तो बॉक्सी डिजाइन हमारे बहुत ही ज्यादा ट्रेंडिंग चल रहे हैं, तो वो आपको यहाँ पे मतलब पूरा स्टाइल के लिए तो एकदम कमाल का फोन निकाला है, मस्त लगा मुझे स्टाइल के हिसाब से। वैसे थोड़ा सा बिग डिवाइस है ये हमारा, तो एक हाथ से ऑपरेट करना मेरे लिए यहाँ पे थोड़ा मुश्किल था। अगर आपको कुछ मैसेज टाइप करने हैं तो दो हाथों का इस्तेमाल आपको करना पड़ेगा, लेकिन साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है, एक हाथ से अनलॉक करके डिवाइस को अगर जनरली यूज करना है तो आप कर सकते हैं, एक हाथ से सेल्फीज क्लिक करनी है तो वो आप कर सकते हैं। वैसे कुछ टाइप करने के लिए दो हाथों का इस्तेमाल करना पड़ेगा। और डिवाइस के फ्रंट साइड में हमें यहाँ पे स्क्रीन गार्ड लगा हुआ मिलता है। बैक साइड के लिए आपको यहाँ पे बैक केस भी मिल जाता है, लगा के रखेंगे तो आपकी लुक बढ़िया रहेगी। वैसे इसके ऊपर ऐसे कोई ज्यादा फिंगरप्रिंट्स नहीं आ रहे हैं, जैसे अगर मैं सैनिटाइजर या मॉइस्चराइजर लगा के इसके ऊपर प्रेस करूं तो मतलब लुक वाइज तो एकदम अट्रैक्टिव लगेगा। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब बात कर लेते हैं इसके नेक्स्ट सबसे इंटरेस्टिंग फैक्टर के बारे में, जो कि, कि है हमारे इस डिवाइस का डिस्प्ले।
मतलब एक्चुअल में मैं आपको बताऊं, जो अभी डिस्प्ले हमें इस डिवाइस के अंदर मिल रहा है, Xiaomi हमारा one of the best display आपको देता है। यहाँ पे इस डिवाइस के अंदर आपको सुपर Amoled डिस्प्ले मिल रहा है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ, जिसमें आपको 1200 निट्स की ब्राइटनेस मिल रही है। मतलब यहाँ पे देखो प्रैक्टिकली यूज करके दिखाती हूँ आपको, सनलाइट, तेज सनलाइट में भी इस डिवाइस के अंदर विजिबिलिटी में कोई इशू नहीं आ रहा, आप आराम से सारी वर्किंग कर सकते हैं। डिस्प्ले हमारा काफी ब्राइट है। ब्राइटनेस टेस्ट की मैं बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो रीडिंग आई है वो 706 आई है। मतलब आपको एक्चुअल में, जो मैं आपको हमेशा ही कहती हूँ कि Amoled डिस्प्ले के अंदर भी हमारी कैटेगरी होती है, एवरेज Amoled डिस्प्ले या बढ़िया Amoled डिस्प्ले। यहाँ पे आपको बढ़िया Amoled डिस्प्ले मिल रहा है, जिसके अंदर आपको बढ़िया पंची कलर्स मिलते हैं, वाइब्रेंट डिस्प्ले मिलता है, आप मूवीज वीडियोस को अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। साथ ही आपको एल वन वाइड वन का भी यहाँ पे सपोर्ट मिल जाता है, तो आप एच डी कंटेंट को भी एंजॉय कर सकते हैं अपने सारे यहाँ पे ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पे। तो आपके लिए मतलब कंटेंट एंजॉय करने के लिए तो डिवाइस हमारा बढ़िया हो गया। और जो 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, कार रेसिंग गेम्स को मैंने अच्छे से यहाँ पे एंजॉय किया, मेरी फेवरेट होती है। एसफॉल्ट 9 आप देख सकते हो यहाँ पे मैं खेल रही हूँ, जिसके अंदर कलर्स भी बढ़िया आ रहे हैं, स्क्रीन भी एकदम वाइब्रेंट लग रही है और स्मूथ लगता है डिस्प्ले यूज करने में। अगर आप जैसे स्क्रॉलिंग फास्ट फास्ट करते हैं Instagram पे, Facebook पे, तो वो भी आप अच्छे से एंजॉय करेंगे, डिस्प्ले आपको स्मूथ लगेगा। अब जैसे मैं हमेशा ही कहती हूँ, एक्चुअल में अगर आपको डिस्प्ले को एंजॉय करना है तो आपके लिए ऑडियो क्वालिटी कैसी है डिवाइस की, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इस डिवाइस की अगर मैं ऑडियो आउटपुट की बात करूं तो वो मुझे बढ़िया लगा, इंप्रेसिव लगा। यहाँ पे डिवाइस के अंदर हमारे पास डुअल स्पीकर्स आते हैं, जिसके अंदर आपको लाउड और क्लियर साउंड मिल जाती है, मतलब साउंड एक्सपीरियंस बढ़िया वाला आता है। नीचे का जो स्पीकर है इसका मैंने टेस्ट रन किया और आप देख सकते हैं 104 तक हमारे यहाँ पे रीडिंग आई है, अबव एवरेज परफॉर्म कर रहा है। साथ ही डिवाइस के अंदर हमारे पास 3.5 mm हेडफोन जैक भी आ जाता है, जिसके अंदर मैंने जब अपने स्टैंडर्ड ईयरफोन्स कनेक्ट किए जो मैं TESTING के लिए यूज करती हूँ, उनके अंदर मुझे बहुत ही लाउड और क्लियर साउंड सुनने को मिली। मतलब एक्चुअल में एंटरटेनिंग के लिए तो बढ़िया लगा मुझे ये डिवाइस। साथ ही डिवाइस के साथ मैंने अपने ब्लूटूथ ईयरफोन्स को भी कनेक्ट किया था, जिसके अंदर पहले अगर मैं ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की बात करूं तो वो मुझे इतनी स्ट्रांग नहीं लगी है, मतलब सेकेंड रूम तक जाते ही आवाज पूरी ही बंद हो जाती है यहाँ पे, तो कनेक्टिविटी इतनी स्ट्रांग नहीं है। अगर अपने पास या ब्लूटूथ ईयरफोन्स पे म्यूजिक को सुनते हैं तो वो आपको काफी लाउड सुनने को मिलेगा, मतलब साउंड एक्सपीरियंस तो अच्छा आ रहा है, कनेक्टिविटी इतनी तेज हमारी नहीं है, इतनी स्ट्रांग नहीं है। इसके साथ वैसे कुछ क्वेश्चंस आ रहे थे कि आपने Realme 9 Pro Plus का Review कर दो, तो वो मैं Review कर चुकी हूँ। Nord CE 2 का भी Review मैं कर चुकी हूँ। मेरे चैनल की नोटिफिकेशन प्रॉब्लम काफी ज्यादा चल रही है, तो वो आप मेरे चैनल पे खुद जाके वीडियोस में जाके देखेंगे तो आपको वो वीडियोस मिल जाएंगे, नोटिफिकेशन आने में दिक्कत है। इसके साथ डिवाइस के अंदर अगर मैं बात करूं यहाँ पे नेटवर्क स्ट्रेंथ के बारे में, तो यहाँ पे डिवाइस के अंदर आपको 5G सपोर्ट मिल जाता है मल्टीपल बैंड्स में। उसके साथ आपको डिवाइस में कैरियर एग्रीगेशन का भी सपोर्ट मिल जाता है।
आप अगर नॉर्मली जैसे यूज करते हैं तो आपको ईयरपीस की जो साउंड है वो लाउड सुनने को मिलेगी। मतलब अभी जो मैंने लास्ट जितने भी डिवाइसेस टेस्ट किए उनके अंदर 83, 84 तक हमारी मैक्सिमम रीडिंग जा रही थी, यहाँ पे 90 तक जा रही थी। मतलब पीछे अगर तेज शोर भी हो तो भी आपको बहुत ही क्लियर साउंड सुनने को मिलेगी, आप आराम से फोन पे बात कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने जियो सिम का यूज किया था, एनसीआर रीजन में मैं रहती हूँ, लेकिन अपनी TESTING में मैं एक चीज और करती हूँ कि बेसमेंट में ले जाके भी चेक करती हूँ कि वहां हमें सिग्नल स्ट्रेंथ कैसी मिलती है। और इस डिवाइस के अंदर बेसमेंट में आपको काफी वीक सिग्नल्स मिलते हैं, मतलब आप देख सकते हैं सिर्फ एक ही टावर आ रहा था हमारा यहाँ पे। तो आपको अगर बेसमेंट में काम करना है, आपको ऑफिस अगर बेसमेंट में है तो यहाँ पे इस डिवाइस के अंदर आपको काफी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। ऐसी सारी TESTING मैं आपके लिए लेकर आती हूँ इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वाली, वो भी सारे फोन्स के अंदर। तो अगर आपको ये चीज अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। अब आगे अगर हम बात करें इस डिवाइस के अंदर प्रॉक्सिमिटी सेंसर को लेके, काफी सारे मेरे पास क्वेश्चंस आ रहे थे कि क्या है। जनरली अगर कोई प्रॉक्सिमिटी सेंसर को टेस्ट करता है तो वो लोग इसके ऊपर हाथ रख के टेस्ट करते हैं। हाथ रखने से इसका प्रॉक्सिमिटी सेंसर नहीं वर्क करता। मैं यहाँ पे आपको कॉल करके ही दिखाती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने डिवाइस के अंदर कॉल कर दी है।
ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಮುಂದುವರಿಯುವುದು. ಎಂಟನ್ನು ಒತ್ತಿ.
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर मैं अपने फेस के पास इस डिवाइस को लेके जा रही हूँ तो हमारा प्रॉक्सिमिटी सेंसर जो है वो प्रॉपर्ली वर्क कर रहा है। लेकिन जनरली क्या होता है, लोग अपने हाथ से टेस्ट करते हैं। हाथ से टेस्ट करने में आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन एक्चुअल में जब आप इसको यूज करते हैं उसमें प्रॉक्सिमिटी सेंसर हमारा काफी अच्छे से वर्क कर रहा है, अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज्ड है। इसके अलावा आपको इस डिवाइस के अंदर बाकी के सारे सेंसर्स मिल जाते हैं, लेकिन सिर्फ बैरोमीटर नहीं मिलता है, बाकी सारे सेंसर्स आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। अब इसके साथ ही आगे बढ़ते हैं और हम बात कर लेते हैं मेरे सबसे फेवरेट पार्ट के बारे में। मतलब किसी भी डिवाइस को टेस्ट करना हो तो मुझे सबसे इंपॉर्टेंट चीज लगती है वो है बैटरी बैकअप कैसा है डिवाइस का। और इस डिवाइस का बैटरी बैकअप मुझे काफी ठीक लगा। मतलब आपको यहाँ पे 5000 एमएएच की जो बड़ी बैटरी मिल जाती है वो आपको आराम से एक दिन का बैटरी बैकअप दे रही है। अगर आप इस डिवाइस के अंदर एक घंटे की गेमिंग करते हैं तो आपका मतलब 15-16% के आसपास आपकी यहाँ पे बैटरी कंज्यूम होती है। और उसके साथ अगर आप इस डिवाइस के अंदर एक घंटे की मूवीज देखते हैं, वीडियोस देखते हैं, तो उसमें हमारी 7-8% के आसपास यहाँ पे बैटरी कंज्यूम होती है। तो आपको यहाँ पे आराम से एक दिन का बैटरी बैकअप मिल जाता है। तो मतलब एंटरटेनमेंट के लिए मैं बात करूँ तो पूरा पैकेज हो गया कि आपको डिस्प्ले भी अच्छा मिल रहा है, उसके बाद आपको ऑडियो भी अच्छा मिल रहा है और उसके बाद आपको बैटरी भी अच्छी मिल रही है। अब अगर हम बात करें चार्जिंग की, तो चार्जिंग यहाँ पे मुझे उतनी फास्ट नहीं लगी। मतलब यहाँ पे डिवाइस के अंदर हमारे पास आती है 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग, लेकिन डिवाइस में जो चार्जिंग टाइम है वो है हमारा 57 मिनट्स का। तो इनिशियली तो चार्जिंग फास्ट होती है, चार्जिंग टेस्ट जो मैंने करके देखा थोड़ा आगे जाके स्लो हो जाती है। मेरे हिसाब से थोड़ा सा और फास्ट होती तो और मजा आ जाता, क्योंकि बार बार से डिवाइस को चार्ज करना तो किसी को अच्छा नहीं लगता। और हर बंदा मैं देखूं अगर आज की डेट में तो पूरा दिन अपना फोन यूज करते हैं। तो बैटरी बैकअप अच्छा जरूरी है, लेकिन चार्जिंग फास्ट होना भी बहुत ही जरूरी है। इस डिवाइस में आपको 57 मिनट्स लगेंगे डिवाइस को 0 टू 100% फुल चार्ज करने में, और उसमें आपको कोई हीटिंग देखने को नहीं मिलती है। अब बात कर लेते हैं इस डिवाइस की परफॉर्मेंस के बारे में। आपको इस डिवाइस के अंदर मिल जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 695 Processor है। अब इसके अलावा एक क्वेश्चन और आ रहा था मेरे पास कि क्या हमारा जो मीडियाटेक का डायमेंसिटी 920 Processor है, क्वालकॉम Snapdragon 778G Processor है, वो बेटर है या ये बेटर है? तो बिल्कुल वो जो हमारे Processor हैं 920 भी बेटर है, 778G भी बेटर है इस Processor से। लेकिन मैं ये नहीं कह रही हूँ कि इस Processor के अंदर कोई प्रॉब्लम है, इस Processor में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये अच्छा Processor है, मतलब स्टेडी परफॉर्मेंस आपको दे देता है। आपको इसके अंदर जो मैंने back to back AnTuTu test run किया उसके अंदर मुझे यहाँ पे कोई थ्रॉटलिंग देखने को नहीं मिली। स्कोर भी आप देख सकते हैं हमारा 3,90,000 आया था। बाकी दो बारी जो मैंने टेस्ट रन किया तो उसमें 3,95,000 और 96,000 तक गया, जिसके अंदर मुझे कोई हीटिंग देखने को नहीं मिली। सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट के अंदर भी 91% डिवाइस ने हमारा यहाँ पे मैक्सिमम स्कोर अचीव किया था, जिसके अंदर उसमें भी कोई हीटिंग देखने को नहीं मिली है। तो इस डिवाइस के Processor में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं ये नहीं कह रही प्रॉब्लम है, आपके सारी डे टू डे वर्किंग वाले काम इसके अंदर आराम से हो जाएंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ना हीटिंग की ना थ्रॉटलिंग की। इसके साथ हमें इस डिवाइस के अंदर MIUI 13 मिल जाता है, जो कि बेस्ड हमारे एंड्रॉइड 11 पे। तो वैसे तो हमें इसके अंदर एंड्रॉइड 12 मिलना चाहिए था, लेकिन आपको 11 ही मिलता है। अब ये जो Processor है हमारा, ये गेमिंग Processor नहीं है, गेमिंग चिपसेट नहीं है। आप इसके अंदर अगर जनरली गेम्स खेलना चाहते हैं तो जैसे मैंने यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट गेम्स खेली थी, उनमें मुझे कोई इशू देखने को नहीं मिला। बीजीएमआई गेम की मैं बात करूँ तो एचडी ग्राफिक्स के हाई फ्रेम रेट पे आप गेम को खेल सकते हैं। इससे ग्राफिक्स को बढ़ाने की आपको ऑप्शन नहीं मिलती है, फ्रेम रेट को आप नहीं बढ़ा सकते हैं, इसी सेटिंग्स पे आपको खेलना पड़ेगा। तो आपको मतलब गेमिंग चिपसेट नहीं है ये, हल्की फुल्की गेमिंग करनी हो तो वो आप कर सकते हैं, उसमें कोई मुझे फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिला, कोई लैगिंग देखने को नहीं मिली है। इसके अलावा अगर हम आगे बात करें इस डिवाइस के कैमरास के बारे में, तो यहाँ पे जो सेटअप है उसमें पहले तो सेटअप वाइज मुझे इतना बढ़िया नहीं लगा। 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, उसके बाद आपको 8 का अल्ट्रा वाइड मिलता है, ये तो ठीक है। जो 2 का मैक्रो मिलता है वो मुझे लगता है प्लीज कंपनी इसको हटा देना चाहिए, एटलीस्ट 5 मेगापिक्सल का तो दो, कुछ यूजफुल पिक्स तो आए, कोई फायदा नहीं है। इसके अलावा आपको कोई पोर्ट्रेट का कोई लेंस या कुछ और नहीं मिलता, सिर्फ दो ही यूजफुल कैमरास हैं। और हमारा यहाँ पे 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आता है। कैमरा के अंदर आपको यहाँ पे जो 108 वाला कैमरा मिल रहा है उसके अंदर आपको HM2 वाला सेंसर मिल जाता है। नाइट कैमरा की अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूँ तो वो हमारी इतनी अच्छी निकल के नहीं आती, मतलब यहाँ पे आपको नॉइज मिल रही है और इतनी बढ़िया पिक्स नहीं लगेंगी। लेकिन डे टाइम की जो पिक्स हैं वो हमारी काफी अच्छी आई हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। डायनामिक रेंज आपको ठीक मिल जाता है यहाँ पे, उसके साथ एज डिटेक्शन अच्छा मिलता है। बुके मोड के अंदर, अल्ट्रा वाइड के अंदर भी पिक्स जो आनी है वो हमारी काफी ठीक आ रही है। कलर शिफ्ट आपको उनमें देखने को नहीं मिलता। बैकग्राउंड में आपके एक्सपोजर को भी ये 108 मेगापिक्सल में काफी अच्छे से कैप्चर कर पा रहा है, कंट्रास्ट काफी अच्छा ले रहा है, डिटेलिंग अच्छी ले रहा है। एंड डे लाइट पिक्स में कैमरा हमारा काफी ठीक परफॉर्म कर रहा है। डिफरेंट डिफरेंट जो मैंने सैंपल्स लिए उनमें मुझे ठीक लगा।
दो मेगापिक्सल का मैक्रो यूजलेस था, लेकिन मेन और अल्ट्रा वाइड हमारा ठीक परफॉर्म कर रहा है। इसके अलावा सेल्फी कैमरे के पिक्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, उसके अंदर भी आपको एज डिटेक्शन अच्छा मिल जाता है और आप देख सकते हैं कि बैकग्राउंड में उसके अंदर ब्लोन आउट नहीं कर रहा है, डिटेलिंग को कैप्चर कर पा रहा है। मतलब तेज धूप है पीछे तब भी हमारे बैकग्राउंड को ये ऐसा नहीं कि पूरा वॉश आउट कर रहा है, उसके अंदर भी डिटेलिंग कैप्चर हो पा रही है, कलर्स हमारे अच्छे आ रहे हैं, स्किन टोन को अच्छे से मेंटेन कर पा रहा है। एज डिटेक्शन भी मुझे काफी ठीक लगा और आपको डिफरेंट डिफरेंट फिल्टर्स भी यहाँ पे मिल जाते हैं, उसमें आप अपनी क्रिएटिव पिक्स यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। इसके कैमरा में जो गड़बड़ वाली बात है वो ये कि आप इसमें 4K video recording नहीं कर सकते, आपको ऑप्शन नहीं मिलता। यहाँ पे आप सिर्फ फुल एचडी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका बैक कैमरा का जो हमारा वीडियो है उसमें आपको बहुत ही ज्यादा शेकीनेस देखने को मिलेगी, स्टेबलाइजेशन आपको नहीं मिलती है। आप इस डिवाइस के साथ स्टिल वीडियो ही बना सकते हैं, अगर मूविंग वीडियो बनाएंगे तो वो बिल्कुल भी यूजफुल नहीं रहेगी। इसके अलावा सेल्फी वीडियो आप देख सकते हैं, उसके अंदर भी आपको स्किन टोन ठीक लेता है ये हमारा। हालांकि अगर बहुत ही पीछे तेज धूप हो तो हल्की सी बैकग्राउंड के अंदर डिटेलिंग को लूज कर लेता है। वैसे आप देख सकते हैं कि ओके ओके सी सेल्फीज वीडियोस आपकी यहाँ पे आ जाती हैं। सो गाइस ये था हमारा डिवाइस, हमारा Xiaomi की तरफ से Redmi Note 11 Pro Plus, जिसके अंदर आपको देखा जाए तो एंटरटेनमेंट के लिए ये डिवाइस हमारा बहुत ही बढ़िया, मतलब डिस्प्ले आपको बेस्ट मिलता है सेगमेंट में अगर मैं देखूं। सेकेंडली आपको ऑडियो आउटपुट काफी अच्छा मिल जाता है, उसके साथ आपको बैटरी बैकअप भी अच्छा मिल रहा है डिवाइस का, कैमरास भी आपको इस डिवाइस के काफी ठीक मिल जाते हैं। सिर्फ उसमें दो ही चीजों का ध्यान रखना है कि नाइट पिक्स नहीं आप ले सकते, उसके अलावा आप उसके अंदर फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते हो, ये दो चीजें आपको नहीं मिलती। बाकी कैमरा हमारा काफी ठीक है और आपको मतलब बस गेमिंग पर्पस के लिए जिनको फोन लेना है उनके लिए ये फोन नहीं है, बाकी जिनको नॉर्मली यूज करने के लिए फोन लेना है उनको बहुत ही स्टाइलिश डिवाइस मिल रहा है, जिसमें मैंने बताया अभी आपको डिस्प्ले भी अच्छा है, ऑडियो भी अच्छा है, बैटरी बैकअप भी अच्छा है, चार्जिंग में भी 57 मिनट्स ही लगते हैं और कैमरा भी हमारा काफी ठीक आता है। तो अगर आप कंसीडर करना चाहें बिल्कुल कर सकते हैं, जिनको गेमिंग डिवाइस ही लेना है वो फिर बाकी फोन्स के लिए जा सकते हैं इस बजट के। ये फोन हमारा एंटरटेनमेंट के लिए है। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, साथ ही मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको नेक्स्ट रिव्यू किसका देखना है।